नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम समकालीन दक्षिण एशिया वाले चैप्टर से सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करेंगे जो आपके एग्जाम्स में पक्का आ सकते हैं। ठीक है, तो इसमें जो है मैंने उन सभी क्वेश्चंस को लिया है जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हैं या बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं, S A P T A साप्टा क्या है? तो देखो, दक्षेश के बारे में हमने पढ़ा था कि दक्षेश या शार्क ये ऐसा ग्रुप है जिसमें भारत और उसके पड़ोसी देश आते हैं और इन देशों ने एक समझौता किया था उन्नीस सौ छियानवे में। जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में साप्टा नाम का एक समझौता हुआ था जिसकी फुल फॉर्म आपको याद करनी है, दक्षिण एशियाई अधिमानिक व्यापार व्यवस्था। ठीक है, ये समझौता हुआ था और इस समझौते के अंदर इन देशों ने कहा था कि हम आपस में जो चीज़ इंटरचेंज करते हैं, जो वस्तु एक देश से दूसरे देश में जाती है हमारी, उसमें से हम मात्रात्मक एवं गुणात्मक यानी क्वांटिटी के लिए भी और क्वालिटी के लिए भी, दोनों ही चीज़ों पर जो हमारी रूल्स और रेगुलेशन है उन चीज़ों को हटा लेंगे। ठीक है, इसके अंतर्गत शार्क देशों ने अनेक व्यापारिक बाधाओं को हटा लिया जिससे इन देशों में आर्थिक सहयोग को बढ़ावा मिला। यानी कि दक्षेश के देशों ने, यानी भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव, इन देशों ने आपस में व्यापार को बढ़ावा दिया। ठीक है, कुछ जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थी उनको हटा लिया। ठीक है, कैसी हटाई, ये एक वर्ड याद कर लेना आप, मात्रात्मक और गुणात्मक प्रतिबंध हटा लिए। ठीक है, कब हटा लिए? जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में। कौन सी संधि के द्वारा? साप्टा के द्वारा, दक्षिण एशियाई अधिमानिक व्यापार व्यवस्था के द्वारा। तो आपसे अगर पूछते हैं दो नंबर में कि साप्टा क्या है, तो आप ये बताओगे कि जनवरी उन्नीस सौ छियानवे में दक्षिण एशियाई अधिमानिक व्यापार व्यवस्था के द्वारा शार्क के देशों ने या दक्षेश के देशों ने अपने आपस के व्यापार में वस्तुओं पर जो टैक्स लगता था या मात्रात्मक और गुणात्मक प्रतिबंध लगते थे उनको कम किया है, जिससे कि इनको आर्थिक सहयोग मिले और एक दूसरे देश की तरक्की हो। तो पहला तो था ये। अब कुछ समय बाद इसी चीज़ को और आगे बहुत अच्छे तरीके से बढ़ाया गया और एक और संधि की गई या एक और एग्रीमेंट किया गया, उसका नाम है साफ्टा। ये पहले एस ए पी था, अब ये हो गया एस ए एफ। तो एस ए से तो है साउथ एशिया और एफ से है फ्री, टी से है ट्रेड, ए से है एरिया। यानी कि इन देशों ने जो ये पहले सिर्फ दो दो रूल्स जो थे, मात्रात्मक और गुणात्मक प्रतिबंध हटाए थे, इसी चीज़ को और आगे लेकर गए और जितने भी टैक्स वगैरह होते हैं जो कि कस्टम ड्यूटी वगैरह लगती हैं, उन चीज़ों को हटाया साफ्टा में। ठीक है, तो दो हज़ार छह में साफ्टा लागू हुआ तो अब पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है इसमें। साफ्टा की फुल फॉर्म है दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र। तो साफ्टा का उद्देश्य शार्क देशों के मध्य व्यापारिक सहयोग को बढ़ाकर एक दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र की स्थापना करना है। यानी कि वही दक्षिण के देशों में आपस में क्या करना है, व्यापारिक सहयोग को बढ़ाना है और दक्षिण एशिया में फ्री ट्रेड एरिया, मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाना है। यानी कि आपस में कोई टैक्स वगैरह ना लगे ताकि इनके मुक्त व्यापार क्षेत्र से अभिप्राय सदस्य देशों के बीच ऐसे व्यापार से है जो कस्टम और पर शुल्क यानी कि कस्टम ड्यूटीज़ और टैक्सों से मुक्त हो, अर्थात ऐसा क्षेत्र जिसमें वस्तुओं का स्वतंत्र आवागमन हो, यानी कि एक देश से दूसरे देश में फ्रीली ट्रेड कर सकें, अपनी चीज़ों को बेच सकें और वहाँ के लोग खरीद सकें। ठीक है, ऐसा होता भी है, आप सभी को पता है, भारत नेपाल में, भूटान में और तो और पाकिस्तान में भी फ्री ट्रेड करता है। ठीक है, पर साफ्टा और साप्टा दोनों ही दक्षिण से संबंधित चीज़ें हैं। पहले साप्टा नाम की संधि हुआ करती थी जिसके फुल फॉर्म है अधिमानिक व्यापार व्यवस्था। अब जो है 2006 में साफ्टा हो गई, वो है मुक्त व्यापार क्षेत्र, दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार, फ्री ट्रेड एरिया। ठीक है, तो दोनों में ही क्या था, व्यापार को बढ़ाने के लिए, आपसी रिलेशन को बढ़ाने के लिए दक्षिण के देशों ने ये दोनों के दोनों संधियाँ की थी। ठीक है, तो साफ्टा और साफ्टा दोनों इंपॉर्टेंट है, दो नंबर में आपसे पूछ सकते हैं। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। भारत और श्रीलंका के बीच किन्हीं दो समान विशेषताओं का वर्णन करें। तो सबसे पहली बात, भारत और श्रीलंका दोनों ही इंग्लैंड के गुलाम रहे हैं, तो पहला पॉइंट यही लिखा हुआ है, भारत और श्रीलंका इंग्लैंड के उपनिवेश रहे हैं और दोनों को ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद स्वतंत्रता मिली है। हमें सैंतालीस में मिली, इसको अड़तालीस में मिली। ठीक, दूसरा पॉइंट, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात दोनों ही देशों में सफलतापूर्वक लोकतांत्रिक व्यवस्था रही है, यानी कि दोनों ने बिल्कुल शुरू से ही, भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस से ही और श्रीलंका ने 1948 से ही डेमोक्रेसी से सरकारें बनाई हैं, वहाँ पे कोई सैनिक तानाशाह वगैरह नहीं रहे। तो ये दो जो हैं ये सिमिलैरिटी है भारत और श्रीलंका में। एक तो अंग्रेज़ों का राज रहा दोनों देशों पे, दूसरा आज़ादी के बाद दोनों ने ही डेमोक्रेसी को अपनाया। ठीक, उसके बाद अगला क्वेश्चन, पाकिस्तान में लोकतंत्र की अस्थिरता के कोई दो कारण लिखिए। मैंने आपको जब ये पढ़ाया था मैंने आपको बहुत सारे कारण बताए थे, छह कारण मैंने आपको लिखवाए थे। तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं, चैप्टर वाली वीडियोस, तो उनको ज़रूर देख ले। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे बार बार पूछा गया है। ये देखो यहाँ पे सी बी एस ई 2014 में भी पूछा गया है कि पाकिस्तान में लोकतंत्र क्यों नहीं बन पा रहा है, कारण बताओ। तो मैंने आपको पाँच ए बताए थे उसमें। पहला तो है आतंकवाद, ठीक है। उसके बाद अल्लाह, अल्लाह यानी कि अंधविश्वासों पे ज़्यादा भरोसा करते हैं वो लोग, ठीक है। अल्लाह वर्ड का मतलब मत लेना आप यहाँ पे गलत तरीके से, कभी सोचो अल्लाह को गलत बता रहे हैं, मैं अल्लाह को गलत नहीं बता रहा, अल्लाह को याद करना तो बहुत अच्छी बात है, पर अल्लाह वर्ड की हेडिंग बनाओगे आप और उसमें एक्सप्लेन करोगे कि यहाँ के लोग पुराने कट्टरपंथी रिवाजों को फॉलो करते हैं और अल्लाह में ही ज़्यादा विश्वास रखते हैं, इसीलिए जो है पाकिस्तान में लोकतंत्र की दिक्कत रहती है। पहला ए आतंकवाद, फिर क्या है अल्लाह है, उसके बाद जो है अमेरिका का सपोर्ट रहा हमेशा यहाँ पे, इसीलिए यहाँ पे लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाया। अगला पॉइंट आप बना सकते हो यहाँ पे सेना का ज़्यादा रूल रहा है, लोग सेना पर ज़्यादा भरोसा करते हैं, ठीक है, तो पाकिस्तान में इसीलिए लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाया है। धार्मिक कट्टरता, देखो ये दूसरा पॉइंट लिखा हुआ है इसमें, धार्मिक कट्टरता है, वही है वो अल्लाह वाला पॉइंट कि यहाँ के लोग ज़्यादा धार्मिक कट्टरता को मानते हैं, इस्लामिक चीज़ों में ज़्यादा बिलीव करते हैं, नई टेक्नोलॉजी वगैरह इस चीज़ में विश्वास नहीं रखते, तो इसीलिए वहाँ पे लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाया है। आतंकवाद की वजह से, अमेरिका के सपोर्ट की वजह से और ज़्यादा धार्मिक कट्टरता की वजह से, Science टेक्नोलॉजी और एजुकेशन की कमी की वजह से, अच्छे लीडर ना होने की वजह से वहाँ पे हमेशा लोकतंत्र जो है वो ख़राब होता रहा है। तो अब देखो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है शिमला समझौता। देखो भारत और पाकिस्तान की जो लड़ाइयाँ हुई थी, एक लड़ाई हुई थी 1965 में, एक हुई थी 1971 में। तो जो पैंसठ वाली लड़ाई हुई थी उसको जब सुलझाया गया तो वो जो सुलझाने के लिए समझौता किया गया वो था ताशकंद समझौता, ठीक है। और एक लड़ाई हुई थी 1971 में, तो 1971 में जो लड़ाई हुई उसको सुलझाने के लिए जो समझौता किया गया वो था शिमला समझौता। तो दोनों आप याद रखो, ताशकंद पैंसठ वाली लड़ाई के बाद हुआ और जो शिमला है वो 1971 वाली लड़ाई के बाद हुआ। तो आपको लड़ाई की डेट अगर याद है तो आपको समझौतों की डेट भी याद हो जाएगी। पैंसठ वाली लड़ाई का समझौता 1966 में हुआ था, क्योंकि पैंसठ में तो लड़ाई चल रही थी। इकहत्तर वाली लड़ाई का समझौता 1972 में हुआ था, क्योंकि इकहत्तर में तो लड़ाई चल रही थी। पैंसठ वाली लड़ाई के टाइम पे लाल बहादुर शास्त्री हुआ करते थे और इकहत्तर वाली लड़ाई के टाइम पे इंदिरा गांधी थी। तो अगर आपसे पूछते हैं ताशकंद समझौता क्या है, तो आप बताओगे 1965 की लड़ाई के बाद लाल बहादुर शास्त्री जी उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में गए थे और वहाँ पे भारत और पाकिस्तान ने युद्ध समाप्ति के लिए एक समझौता किया था, वही है ताशकंद समझौता। और डेट आप बता दोगे 1966। उसके बाद अगर आपसे पूछते हैं शिमला समझौता क्या है, तो आप बताओगे 1971 के बाद 1972 में जो इंदिरा गांधी हैं उन्होंने शिमला में, भारत में ही है शिमला, हिमाचल प्रदेश में, तो शिमला में एक समझौता हुआ पाकिस्तान के लीडर्स का और भारत के लीडर्स का। तो शिमला समझौता 1971 की लड़ाई को रोकने के लिए किया गया, ठीक है। तो अब पढ़ते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। शिमला समझौते पर एक संक्षिप्त नोट लिखो। दिसंबर 1971 में भारत ने पाकिस्तान को युद्ध में ऐतिहासिक मात दी, यानी भारत ने पाकिस्तान को दिसंबर में हराया 1971 में। इस युद्ध के बाद, अब डेट ये वाली याद रख लेना आप, 3 जुलाई उन्नीस क्या डेट है? तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को भारत पाकिस्तान शिमला में एक समझौते के लिए हस्ताक्षर किए, जिसे शिमला समझौता कहा जाता है। यानी वही युद्ध को रोकने के लिए तीन जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को भारत और पाकिस्तान ने साइन किए और कौन सा समझौता हुआ? शिमला समझौता। इस समझौते की प्रमुख शर्तें इस प्रकार हैं। पहला, दोनों राष्ट्र अपने पारस्परिक झगड़ों को द्विपक्षीय बातचीत और शांतिपूर्वक ढंगों से हल करने के लिए दृढ़ संकल्प हैं। यानी आप आपसी विवादों को भारत पाकिस्तान बातचीत से सुलझाएंगे। दूसरा पॉइंट, दोनों राष्ट्र एक दूसरे की राष्ट्रीय एकता, क्षेत्रीय अखंडता, राजनीतिक स्वतंत्रता और सार्वभौमिक समानता का सम्मान करेंगे। यानी कि यूनिटी की बात करेंगे, ठीक है, एक दूसरे की अखंडता को यानी कि उनकी आज़ादी को बनाए रखेंगे, पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस को बनाए रखेंगे, स्वतंत्र रहेंगे, एक दूसरे की राजनीति में इंटरफेयर नहीं करेंगे, ठीक है, सारी चीज़ इक्वालिटी के साथ करेंगे। सार्वभौमिक समानता का मतलब है सब कुछ इक्वालिटी के साथ करना, ठीक है। तो ये सारी आपस में ऐसी अच्छी अच्छी बातें होती हैं कि कोई भी समझौता हो उसमें यही कहते हैं हमेशा कि हम भाई एक दूसरे का सम्मान करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो यही बातें हैं शिमला समझौते में भी। तीसरा पॉइंट, दोनों राष्ट्र एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता के विरुद्ध बल प्रयोग या धमकी का प्रयोग नहीं करेंगे। यानी कि सेना का यूज़ आपस की लड़ाइयों में नहीं करेंगे, ना धमकी देंगे, ना ही अपनी पावर दिखाएंगे, ना ही बल प्रयोग करेंगे। फोर्थ पॉइंट, दोनों देशों द्वारा परस्पर विरोधी प्रचार नहीं किया जाएगा, एक दूसरे के खिलाफ गलत बातें नहीं बोलेंगे। पांचवा पॉइंट, दोनों देश परस्पर सामान्य संबंध स्थापित करने के लिए प्रयत्न करेंगे, आपस में अच्छे रिलेशन बनाने की कोशिश करेंगे दोनों देश। ये है फिफ्थ पॉइंट, ठीक है। अब देख लो अब अगला क्वेश्चन, लोकतंत्र दक्षिण एशिया के लोगों की पहली पसंद बनता जा रहा है, इस कथन को न्यायोचित ठहराइए। हम सभी को पता है कि भारत जो है वहाँ पे शुरू से ही लोकतंत्र रहा है, इसीलिए जो आस पड़ोस के हमारे देश हैं उन्होंने भारत की तरक्की को देखा है और वो भी चाहते हैं कि हमारे यहाँ भी क्या हो, लोकतंत्र हो। तो भारत को देखकर दक्षिण एशिया के बहुत सारे देशों ने आंदोलन भी किए हैं और वहाँ पे जो राजा का शासन था या सैनिकों का शासन था, चाहे पाकिस्तान का एग्जाम्पल ले लो आप, चाहे बांग्लादेश का एग्जाम्पल ले लो, चाहे नेपाल का, वहाँ से लोगों ने आंदोलन कर करके वहाँ पे जो उनकी पसंद का नेता नहीं था उसको हटाया है और डेमोक्रेसी की स्थापना की है। तो देखते हैं इसमें क्या है लिखा। अब यही बातें लिखी हैं इसमें सारी कि यहाँ के लोग अब डेमोक्रेसी को ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि आज वहाँ पे किसी भी देश में राजतंत्र या सेना का शासन नहीं है, ठीक है। पहला पॉइंट, दक्षिण एशिया के सबसे बड़े देश भारत में प्रजातंत्र सफलतापूर्वक स्थापित हो चुका है। तो भारत में तो डेमोक्रेसी स्थापित है ही, पहला पॉइंट ये बताता है। दूसरा पॉइंट, दक्षिण एशिया के लोग किसी अन्य शासन प्रणाली की अपेक्षा डेमोक्रेसी यानी प्रजातंत्र को महत्व देते हैं। यानी कि दक्षिण एशिया के जो लोग हैं, चाहे भारत, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान कोई भी देश हो, वो डेमोक्रेसी को पसंद करते हैं। दूसरे पॉइंट में ये लिखा हुआ है। तीसरा पॉइंट, दक्षिण एशिया में कराए गए अलग अलग सर्वेक्षणों से पता चलता है कि प्रजातंत्र को यहाँ भरपूर जन समर्थन हासिल है। यानी अलग अलग सर्वे हुए हैं और हर एक सर्वे में ये पता चलता है कि यहाँ के लोगों को डेमोक्रेसी ही चाहिए। ठीक, फोर्थ पॉइंट, दक्षिण एशिया के सभी जाति, धर्म व वर्ग के लोगों को प्रजातंत्र अच्छा लगता है। चाहे वो किसी भी जाति, धर्म या किसी भी देश के लोग हों, दक्षिण एशिया के लोग डेमोक्रेसी की ही बात करते हैं, किसी और शासन को वो लोग पसंद नहीं करते। ठीक है, तो ये चार पॉइंट थे इसमें। अब अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका में जातीय संघर्ष के कोई चार कारण बताओ। हमें पता है जब श्रीलंका में नायके की सरकार आई थी, भंडार नायके की सरकार आई थी, तो उन्होंने तमिलों पर अत्याचार करने शुरू कर दिए थे। इसकी वजह से क्या हुआ था, तमिलों ने अपना एक ग्रुप बना लिया था लिट्टे, ठीक है, liberation tigers of Tamil Eelam, और बहुत ही हिंसक तरीके से लड़ाइयाँ हुई थी लिट्टे ग्रुप के बीच में और श्रीलंका की सरकार के बीच में। ठीक है, और वहाँ पे ग्रुप था जो सिंहलियों का श्रीलंका में, उनके बीच में। तो लिट्टे और सिंहलियों की ये लड़ाई हुई थी, इसमें गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व हुई, भारतीय आर्मी है वो भी वहाँ पे गई थी, और श्रीलंकन जो आर्मी है वो भी लड़ रही थी लिट्टे ग्रुप से। तो बहुत बड़े लेवल पे ये जो बातचीत थी ये चली, आपस में इनकी लड़ाइयाँ चली। तो श्रीलंका में जो ये दिक्कत हुई थी, जातीय संघर्ष हुआ था, इसके बारे में पूछा कि इसके कारण बताओ। तो हमने पढ़ा था कि जो जो तमिलों पर अत्याचार हुए वही तो कारण है। पूरी स्टोरी हमने पढ़ रखी है श्रीलंका की। तो इसमें पूछा है क्या कारण थे। पहला पॉइंट, श्रीलंका में तमिलों की अपेक्षा सिंहली समुदाय का दबदबा रहा। तो सिंहली लोग जो हैं वो अपना ज़्यादा रोब दिखाते थे, अपना दबदबा दिखाते थे, ये कारण है तमिलों पर वो अत्याचार करते थे। दूसरा पॉइंट, सिंहली राष्ट्रवादियों के अनुसार तमिलों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जानी चाहिए, यानी उन्हें कोई छूट वगैरह नहीं देनी चाहिए तमिलों को। ठीक है, सिंहली कहते थे कि हमें सारे इस वो मिलने चाहिए क्योंकि ये देश हमारा है। तीसरा पॉइंट, तमिलों के प्रति उपेक्षा भरे बर्ताव से एक उग्र तमिल राष्ट्रवाद की आवाज़ उठने लगी। जो तमिलों के साथ अत्याचार हुए थे उसकी वजह से क्या हुआ, एक अलग से तमिल राष्ट्र की आवाज़ उठने लगी। ठीक है, अब है फोर्थ पॉइंट, लिट्टे द्वारा तमिलों के लिए अलग राज्य की मांग करना। तो 1970 के दशक में लिट्टे ग्रुप ने क्या किया था, अपने लिए एक अलग से तमिल राष्ट्र की मांग की थी। तो यही सारे कारण हैं श्रीलंका में जातीय संघर्ष के। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमने और भी डीप में पढ़ रखा है, तो वहाँ से आप वीडियो ज़रूर देख लें अगर आपने नहीं देखी है तो। ठीक है, और ये शॉर्ट क्वेश्चन था, हमने वहाँ पूरा लॉन्ग के हिसाब से पढ़ रखा है। तो वो सारी बातें आपको इस क्वेश्चन में बतानी है कि श्रीलंका में तमिलों के साथ जो जो अत्याचार हुए, लिट्टे ग्रुप बना, वही है कारण किसके, श्रीलंका के जातीय संघर्ष के। अब है हमारा अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन है शार्क के लक्ष्य और सिद्धांत क्या है। शार्क की फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation, यानी कि हिंदी में हम इसे बोलते हैं दक्षेश, यानी कि साउथ एशिया के देशों ने जो अपना ग्रुप बना रखा है आपसी सहयोग के लिए। साउथ एशिया के देश आपको अब याद होने चाहिए कौन कौन से हैं। भारत है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, नेपाल है, मालदीव है और भूटान है। ठीक है, इन सभी देशों ने मिलकर अपना एक ग्रुप बनाया है जिसका नाम है शार्क, या हिंदी में हम इसे बोलते हैं दक्षेश, या सिंपली भी आप बोल सकते हो इसे दक्षिणी एशियाई देशों का संगठन। ठीक है, तो पहली लाइन है इसमें आठ देशों के नाम ही बताए हैं, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव, भूटान। ठीक है, उसके बाद लिखा है अप्रैल 2007 में दिल्ली में चौदहवें शार्क सम्मेलन में अफगानिस्तान को शार्क का आठवां सदस्य बनाया गया। तो 2007 में जो है अफगानिस्तान को इसका सदस्य बनाया गया है शार्क का। इस संगठन की स्थापना भी बदलते हुए अंतर्राष्ट्रीय वातावरण के संदर्भ में हुई। तो जो पूरी दुनिया में अलग-अलग ग्रुप्स बन रहे थे उन्हीं चीज़ों को देखते हुए, इंटरनेशनली सारे एनवायरनमेंट को देखते हुए भारत ने भी या दक्षिण के देशों ने भी अपना एक ग्रुप बनाया। इस संगठन की स्थापना बांग्लादेश के दिवंगत शासनाध्यक्ष जियाउर रहमान की पहल पर हुई। तो हम सभी को पता है कि जियाउर रहमान जो है बांग्लादेश के, वो एक बहुत अच्छे लीडर थे और उन्होंने इस चीज़ की शुरुआत करने की बात कही थी। ठीक है, तो बांग्लादेश के दिवंगत का मतलब है बहुत अच्छे, शासनाध्यक्ष का मतलब है जो देश है उसके अध्यक्ष, उसके हेड, नाम क्या है जियाउर रहमान। तो जियाउर रहमान की पहल पर क्या हुआ है, इस चीज़ को शुरू किया गया है शार्क को। इसके लिए एक दो अगस्त यानी एक तारीख को और दो तारीख को अगस्त के महीने में उन्नीस सौ तिरासी को नई दिल्ली में इन सात देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक हुई। तो उन्नीस सौ तिरासी में सारे मंत्री मिले। इस बैठक में सदस्य देशों ने आपसी सहयोग के कुछ मुद्दों पर एक सहमति पत्र तैयार किया, यानी सबने आपस में बातचीत की और आपस में इन्होंने साइन वगैरह किए। इस सहमति पत्र के आधार पर अब आप ये डेट याद रख लेना, ठीक है, आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी। क्या डेट है? आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी, यानी कि आठ दिसंबर 1985 में ढाका, ढाका है बांग्लादेश की राजधानी, तो 8 दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को ढाका में यानी बांग्लादेश की राजधानी में सार्क के सदस्य देशों का पहला शिखर सम्मेलन हुआ, यानी कि इसकी स्थापना हुई। और इस शिखर सम्मेलन में 8 दिसंबर को सार्क का घोषणा पत्र स्वीकार किया गया। तो दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी में सार्क की स्थापना हो गई, ये डेट आप याद रखना। अब है शार्क के सिद्धांत, यानी शार्क जो है वो किस लिए बना है, क्यों वो बना है, क्या उसके सिद्धांत है, क्या उसके प्रिंसिपल्स हैं। तो सीधी सी बात है, आपस में व्यापार अच्छा हो, आपस में दोस्ती बने इन देशों की, इसीलिए इस ग्रुप को बनाया गया है। जैसे कि हम यूरोपीय यूनियन के बारे में देखते हैं कि यूरोपीय संघ या यूरोपीय यूनियन जो है वो आज बहुत बड़े लेवल पे पहुंच चुका है। उसने आपस में जो ग्रुप बनाया था उस ग्रुप ने आज बहुत तरक्की की है। तो इसी तरीके से हमने भी एक ग्रुप बनाया है, वो ग्रुप है शार्क। तो इसके सिद्धांत में हम यही पढ़ेंगे। अब दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन की स्थापना करने वाली घोषणा के अनुच्छेद 10 की पहली धारा में कहा गया है कि सारे निर्णय सर्वसम्मति से होंगे। सर्वसम्मति का मतलब है सबसे पूछ के होंगे। तो पहली ही लाइन में लिखा हुआ है इनके जो घोषणा पत्र है शार्क का, उसमें कि सारे के सारे डिसीजंस एक दूसरे से पूछ के होंगे, ठीक है, और एक दूसरे की सहमति से होंगे। दूसरी धारा में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि शार्क के दो सदस्यों के द्विपक्षीय मामलों पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी कि जो दो देश हैं, अगर उनका आपस में कोई दिक्कत है तो उस चीज़ से शार्क पर कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। शार्क सदस्य देशों की प्रभुसत्ता, समानता, क्षेत्रीय अखंडता और राजनीतिक स्वतंत्रता का सम्मान करता है। यानी कि सभी देशों की एकता का, उनकी आज़ादी का, उनकी राजनीतिक स्वतंत्रता का सम्मान करता है शार्क। और किसी दूसरे देश के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा। यानी ये जो हमने ग्रुप बनाया है ये आपसी भाईचारे के लिए बनाया है, आपसी विकास के लिए बनाया है। हम आपस में एक दूसरे के इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे। शार्क एक राजनीतिक संघ या मंच नहीं है, इसका उद्देश्य आपसी सहयोग द्वारा विकास करना है। ये एक पॉलिटिकल मंच नहीं है, बल्कि ये तो एक ऐसा ग्रुप है जो साथ में मिलकर अपना विकास करना चाहते हैं। इसके लिए सदस्य देश आपसी सहयोग को प्राथमिकता देंगे, यानी कि एक दूसरे का सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे की हेल्प करेंगे, एक दूसरे के साथ अच्छे रिलेशन बनाएंगे। अब ये ऑब्जेक्टिव जो लिखे हैं आगे शार्क के उद्देश्य है, ये यही है कि एक दूसरे की इज्जत करेंगे, ठीक है। सारी अच्छी बातें जो जो इस शार्क की हैं वो सारे हमें याद होनी चाहिए उद्देश्य, ठीक है। तो अगर आपसे दूसरे ग्रुप के भी उद्देश्य पूछते हैं तो भी अधिकतर पॉइंट आपको यही लिखने हैं उसमें भी। अगर आसियान के उद्देश्य पूछे तो भी आपको अधिकतर यही पॉइंट लिखने हैं, ठीक है। आसिया शार्क की बजाय आसियान लिख देना, नाम वगैरह बदल देना, डेट वगैरह बदल देना। बाकी उद्देश्य लगभग सेम रहेंगे, क्योंकि दोनों का ही उद्देश्य क्या है, दोनों ग्रुप का आपसी सहयोग करना, एक दूसरे के साथ मिलकर व्यापार करना, यही तो बातें हैं दोनों देशों में। इन्होंने भी इसी उद्देश्य से बनाया है, उन्होंने भी उसी उद्देश्य से बनाया है, ठीक है। तो अब पढ़ते हैं शार्क के उद्देश्य। पहला पॉइंट है दक्षिण एशियाई देशों के लोगों का कल्याण और जीवन में गुणात्मकता लाना। यानी कि हमारे जो देश हैं, इनके देशों में जो लोग हैं उनके लाइफस्टाइल को अच्छा करना, उनका कल्याण करना, उनका भला करना, पहला उद्देश्य तो है ये। दूसरा पॉइंट, आर्थिक वृद्धि, सामाजिक प्रगति और सांस्कृतिक विकास, यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ होगी पैसे से, ठीक है। उसके अलावा सामाजिक समाज अच्छा होगा। तीसरा है सांस्कृतिक, यानी कि कल्चर का विकास होगा। तो पैसे का विकास होगा, सामाजिक प्रगति होगी और कल्चरली हम डेवलप होंगे, ठीक है। ये है दूसरा उद्देश्य इसका, दूसरा टारगेट है इसका, ये शार्क का। तीसरा पॉइंट है सामूहिक आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना। आत्मनिर्भरता का मतलब है सेल्फ डिपेंडेंट होना, यानी कि अपनी जो भी प्रोडक्शन है, अपना जो भी बिजनेस है, ट्रेड है, उस चीज़ को खुद कर पाए अगर कोई देश, तो वो होता है आत्मनिर्भर, ठीक है। यानी कि ये कहना चाह रहे हैं इस पॉइंट में कि दक्षिण के देशों ने सामूहिक आत्मनिर्भरता की बात की है, यानी कि वो ये नहीं चाहते कि उन्हें अमेरिका पर या किसी भी पश्चिम के बड़े देश पर डिपेंड रहना पड़े, आपस में मिलकर इतने अच्छे से काम करेंगे कि सामूहिक आत्मनिर्भरता आ जाए, यानी कि हम देश, हम और हमारे पड़ोसी देश सेल्फ डिपेंडेंट हो जाए, दूसरों के भरोसे ना रहना पड़े। फोर्थ पॉइंट, अन्य देशों के साथ सहयोग करना, यानी कि सभी देशों के साथ क्या करेंगे, सहयोग करेंगे, कोऑर्डिनेशन बनाएंगे। फिफ्थ पॉइंट, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, तकनीकी और वैज्ञानिक क्षेत्रों में आपसी सहयोग करना। ये आठ पॉइंट जो लिखे हैं इनको आप याद कर लो, रट लो इनको लिख के बिल्कुल। किसी में भी पूछे आपसे, आसियान में भी यही लिख देना, ठीक है, और सार्क में पूछे तो लिखने ही यही है आपको, ठीक है। तो फिफ्थ पॉइंट है आर्थिक सामाजिक यानी इकोनॉमी के क्षेत्र में, सामाजिक यानी कि सोसाइटी के क्षेत्र में, सांस्कृतिक यानी कल्चरल क्षेत्र में, तकनीकी मतलब टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, वैज्ञानिक मतलब Science के क्षेत्र में आपसी हेल्प करेंगे, आपसी सहयोग करेंगे और इन चीज़ों को बढ़ावा देंगे। सिक्स्थ पॉइंट, अन्य क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के साथ सहयोग करना। और जितने भी ग्रुप है, जैसे कि यूरोपीय यूनियन है, आसियान है, और भी बहुत सारे ग्रुप हैं जैसे कि ब्रिक्स है, इन सभी ग्रुप्स के साथ क्या करना, सहयोग करना, एक साथ मिलकर काम करना, ये भी इसका उद्देश्य है एक। सेवन्थ पॉइंट, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में आपसी सहयोग को मजबूत करना, यानी कि वर्ल्ड लेवल पे दिखाना दुनिया को कि हमारे रिलेशन बहुत अच्छे हैं, आपस में हम सहयोग करेंगे, इंटरनेशनली अपने सहयोग को दिखाना, अपने सहयोग को मजबूत बनाना। एट्थ पॉइंट, एक दूसरे की समस्याओं के लिए आपसी विश्वास, समझबूझ और सहृदयता विकसित करना, यानी कि एक दूसरे पे ट्रस्ट बनाना, ठीक है, एक दूसरे से बातचीत करना, एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना। सहृदयता का मतलब है बिल्कुल दिल से लगकर साथ में काम करना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपसी प्यार प्रेम, अ, विकसित करना है आपस के देशों में, यही है इसके उद्देश्य हैं। तो आठ पॉइंट आप लिख लो और इनको याद कर लो अच्छे से। इस प्रकार स्पष्ट है कि सार्क एक ऐसा संगठन है जो सदस्य देशों की प्रभुसत्ता, स्वतंत्रता, समानता व अखंडता में विश्वास रखते हुए क्षेत्रीय विकास को बढ़ावा देने के लिए आपसी सहयोग की अपेक्षा रखता है, यानी कि वही एक दूसरे की एकता की बात करता है, प्रभुसत्ता यानी कि आज़ादी की बात करता है, स्वतंत्रता की बात करता है, समानता की बात करता है, ठीक है। उसके अलावा सार्क क्षेत्रीय विकास एवं कल्याण के लिए बनाया गया संगठन है, यानी कि इस क्षेत्र का, दक्षिण एशिया के क्षेत्र के विकास करना है इस ग्रुप को, ठीक है, और कल्याण करना है, इसीलिए बनाया गया है। यह कोई सैनिक या राजनीतिक गठबंधन नहीं है, ये इंपॉर्टेंट बात है, ये कोई सैनिक गठबंधन नहीं है जैसे अमेरिका का नाटो है, ठीक है, वो है सैनिक गठबंधन, पर ये जो हमारा दक्षिण एशिया है ये कोई राजनीतिक भी नहीं है ना ही सैनिक है, ये तो केवल एक सहयोग के लिए बनाया गया है ताकि हम आपस में मिलकर कुछ तरक्की कर सके, आपसी कोऑर्डिनेशन को बनाने के लिए बनाया गया ये ग्रुप। अगला पॉइंट, सार्क के घोषणा पत्र में यह स्पष्ट तौर पर कहा गया है कि इसमें द्विपक्षीय मामलों पर बहस नहीं की जाएगी, यानी कि सारे दक्षिण एशिया के देश आपस में मिलकर आपसी बातचीत करेंगे। अगर एक देश की दूसरे देश से नहीं बनती है तो दो देशों के चक्कर में सारे के सारे आठ मेंबर अपने रिलेशन ख़राब नहीं करेंगे, ठीक है, सारे मिलकर सहयोग करेंगे। जैसे आपको पता है कि भारत और पाकिस्तान के रिलेशन ख़राब हैं, पर फिर भी हमेशा भारत नेपाल के साथ अच्छा रहता है, बांग्लादेश के साथ अच्छा रहता है, श्रीलंका के साथ अच्छा रहता है, कभी इन देशों में दिक्कत नहीं आई। तो यही लिखी हुई है लाइन कि द्विपक्षीय मामलों पर बहस नहीं की जाएगी, दो की अगर कोई दिक्कत है कोई दिक्कत नहीं है, हम केवल सहयोग की बात करेंगे। किंतु इसकी बैठकों में कई बार द्विपक्षीय मामले उठाने का भी प्रयास किया गया है, परंतु जो है कई बार ऐसे मुद्दे उठते हैं, जैसे कश्मीर वाला मैटर उठता है इसकी मीटिंग में भी। आमतौर पर पाकिस्तान की ओर से यह प्रयास अधिक होता है। पाकिस्तान तो रोता है हर जगह, तो वो शार्क की मीटिंग में भी रोता है ऐसे ही कि ये कश्मीर हमें चाहिए, वो चाहिए, वो चाहिए, ठीक। तो भारत ने सदैव इसका विरोध किया है। भारत तो विरोध करेगा ही क्योंकि कश्मीर हमारा हिस्सा है। शार्क क्षेत्रीय सहयोग के लिए बनाया गया है और यदि यह निर्धारित सिद्धांतों का पालन करे तो घोषित उद्देश्यों को प्राप्त कर सकता है। यानी कि जिस उद्देश्य के लिए शार्क बनाया गया है, यदि आपसी सहयोग हो जाए, आपसी मित्रता हो जाए और सारे विवाद सुलझ जाएं, तो जो ये उद्देश्य लिखे हुए हैं इनको शार्क पूरा कर सकता है। पर अभी हमें पता है कि शार्क इन उद्देश्यों को पूरा नहीं कर पा रहा है क्योंकि आपसी विवाद है, आपसी प्यार की कमी है, भारत पाकिस्तान में विवाद रहता है, छोटे देशों को ये लगता है कि भारत उनकी मार्केट पर कब्जा कर लेगा, तो इसी वजह से जो है शार्क सफल नहीं हो पा रहा है। तो ये था पूरा शार्क, आपको डेट याद रखनी है कब बना, उद्देश्य बिल्कुल लिख के याद कर लेना, ठीक है। तो ये आपसे पूछ सकते हैं कि शार्क क्या है, इसके उद्देश्य बताओ, या ये सफल क्यों नहीं हुआ ये बताओ। अब हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश के बीच मधुर व तनावपूर्ण संबंधों की व्याख्या करें। यानी कि हमें रिलेशन बताने हैं इंडिया और बांग्लादेश के, अच्छे भी बताने हैं और बुरे भी बताने हैं। तो ये देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया भी हुआ आपके प्रीवियस ईयर्स में। तो सबसे पहला पॉइंट है इसमें, बांग्लादेश के अस्तित्व और उसकी स्वतंत्रता का श्रेय भारत को है। हम सभी को पता है कि बांग्लादेश को आज़ाद कराने में सबसे बड़ा रोल किसका है, इंडियन आर्मी का है। जब पश्चिमी पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान पर यानी बांग्लादेश पर हमला कर दिया था तो उसको जो बचाया था या उसको आज़ाद करवाया था वो इंडियन आर्मी ने ही कराया था। 1971 में बांग्लादेश स्वतंत्र देश बना, तो 1971 में भारत की वजह से बांग्लादेश क्या बना, एक स्वतंत्र देश बना, एक आज़ाद देश बना। इससे पूर्व बांग्लादेश पाकिस्तान का ही हिस्सा था तथा पूर्वी पाकिस्तान कहलाता था, ठीक है। वो पहले क्या हुआ करता था, पूर्वी पाकिस्तान। बांग्लादेश के ऊपर भी हमने पूरी चैप्टर वाले वीडियो में पूरी स्टोरी देखी है, अगर आपने नहीं देखी तो पहले उन सभी videos को देख ले, चैप्टर वाली videos को, और फिर क्वेश्चन आंसर्स करें। अगर आप वो videos देख लोगे तो आप एक मिनट में इन सभी क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हो। अगर आप डायरेक्ट इनको देखोगे तो शायद आपको मुश्किल लग सकती हैं क्योंकि आपको कुछ बातें समझ में ना आए, पर अगर आप पहले चैप्टर वाली videos देख लोगे तो आपके लिए बहुत ही ईजी हो जाएंगे इन क्वेश्चंस का आंसर करना। तो बांग्लादेश की स्वतंत्रता के लिए भारत के जवानों ने अपने प्राणों की आहुति दी।
6 दिसंबर 1971 को भारत ने बांग्लादेश को मान्यता दे दी, यानी कि दिसंबर 1971 में बांग्लादेश जो है एक देश बन गया। अब है 1971 की मैत्री संधि। जैसे ही बांग्लादेश एक देश बना, उसी के साथ हमने उसके साथ दोस्ती की संधि की थी। मैत्री मतलब दोस्ती की संधि। शेख मुजीबुर रहमान 12 जनवरी 1972 को बांग्लादेश के प्रधानमंत्री बने। तो आज़ाद होते ही कौन बने थे वहाँ पे प्रधानमंत्री? शेख मुजीबुर रहमान। तो फरवरी 1972 में जब वे भारत आए तो उन्होंने कहा था, भारत और बांग्लादेश की मित्रता चिरस्थायी है, उसे दुनिया की कोई ताकत तोड़ नहीं सकती। यानी कि शेख मुजीबुर रहमान भारत के साथ दोस्ती बनाए रखना चाहते थे। उन्होंने कहा था कि ये हमेशा रहेगी। चिरस्थायी का मतलब है हमेशा रहने वाली। तो भारत और बांग्लादेश की मित्रता यानी दोस्ती चिरस्थायी है, हमेशा रहेगी, उसे दुनिया की कोई भी ताकत नहीं तोड़ सकती। 19 मार्च 1972 को भारत और बांग्लादेश में 25 वर्ष की अवधि के लिए मित्रता और सहयोग की संधि हुई। तो 1972 में दोस्ती की संधि हुई भारत और बांग्लादेश में। इस संधि की महत्वपूर्ण बातें इस प्रकार थी। देखो अब क्या क्या अच्छी बातें थी इस संधि की, वो देख लो आप। हमसे अच्छे और बुरे दोनों रिलेशन पूछे हैं, तो अभी हम पढ़ रहे हैं अच्छे रिलेशन, थोड़ी देर में आ जाएंगे बुरे रिलेशन। जब तक शेख मुजीबुर रहमान रहेंगे तब तक हमारे रिलेशन अच्छे ही रहेंगे, पर शेख मुजीबुर रहमान के बाद क्या होगा, वहाँ पे सेना का शासन स्थापित हो जाएगा, उनकी हत्या कर दी जाएगी शेख मुजीबुर रहमान की। इस वजह से भारत और बांग्लादेश के रिलेशन थोड़े ख़राब होंगे। तो जो ये संधि है इसका पहला पॉइंट है, आर्थिक, तकनीकी, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक क्षेत्रों में दोनों देश एक दूसरे के साथ सहयोग करेंगे, यानी एक दूसरे की हेल्प करेंगे, पैसे में भी यानी आर्थिक क्षेत्र में, तकनीकी मतलब टेक्नोलॉजी में, वैज्ञानिक मतलब Science में, सांस्कृतिक मतलब कल्चरल चीज़ों में। दूसरा पॉइंट, दोनों देश एक दूसरे की अखंडता व सीमाओं का सम्मान करेंगे, यानी एक दूसरे की आज़ादी का, उनका जो देश है उसकी अखंडता का और उनके जो बॉर्डर्स हैं, उनकी जो सीमाएं हैं उनका सम्मान करेंगे, यानी एक दूसरे देश में वो घुसपैठ नहीं करेंगे, एक दूसरे देश में नहीं घुसेंगे। तीसरा पॉइंट, दोनों देश एक दूसरे के आंतरिक मामलों में यानी कि इंटरनल मैटर्स में हस्तक्षेप मतलब इंटरफेयर, इंटरनल मैटर्स में इंटरफेयर नहीं करेंगे, आज़ादी से दोनों देश अपने अपने मामलों को संभालेंगे। फोर्थ पॉइंट, दोनों देश किसी तीसरे को कोई ऐसी सहायता नहीं देंगे जो दोनों में किसी देश के हित के विरुद्ध हो, यानी कि एक दूसरे के दुश्मन से कभी भी वो दोस्ती नहीं करेंगे। फिफ्थ पॉइंट, दोनों देश उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे, यानी कि उपनिवेशवाद का मतलब होता है जब कोई बड़ा देश किसी छोटे देश पर कब्जा कर लेता है, तो यानी कि कभी भी ये आपस में पड़ोसियों पे कब्जा वगैरह नहीं करेंगे, छोटे देशों पर कोई अपनी ताकत नहीं दिखाएगा। तो दोनों ही देश क्या करेंगे, उपनिवेशवाद का विरोध करेंगे, ठीक है, अपोजिशन में रहेंगे इसके। अब है अगला पॉइंट, बांग्लादेश को संयुक्त राष्ट्र का सदस्य बनाने में भारत की सहायता। अब भारत ने हेल्प की थी बांग्लादेश की कि उसको यूएनओ का मेंबर बनाया जाए, तो बांग्लादेश ने 9 अगस्त 1972 को संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बनने के लिए प्रार्थना पत्र भेजा, ठीक है, रिक्वेस्ट भेजी कि हमें भी यूएनओ का मेंबर बनाया जाए।
भारत के प्रयास के फलस्वरूप और रूस के सहयोग से बांग्लादेश संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना। तो अच्छे संबंध है तो भारत ने हेल्प की और यूएनओ में जो है उसको मेंबरशिप दिलवाई किसको, बांग्लादेश को। उसके बाद अगला पॉइंट है शेख मुजीबुर रहमान की भारत यात्रा। 1974 में शेख मुजीबुर रहमान, जब भारत में इंदिरा गांधी थी उस टाइम पे शेख मुजीबुर रहमान थे बांग्लादेश में, तो शेख मुजीबुर रहमान ने भारत की यात्रा की तथा 1975 में गंगा जल के बंटवारे से संबंधित विवाद को बातचीत द्वारा समाप्त करने की कोशिश की। तो हमारा जो बांग्लादेश के साथ गंगा पानी को लेकर विवाद रहता है उस चीज़ को हमने सुलझाया। आप सभी को पता है गंगा नदी जो है भारत से होते हुए जाकर बंगाल में गिरती है, यानी बांग्लादेश में जो एरिया है वहाँ पे गिरती है वो, ठीक है। तो गंगा नदी जो है भारत में और बांग्लादेश दोनों देशों में बहती है। तो कई बार जो है विवाद हुए थे इस पानी को लेकर कि गंगा के पानी को किस तरीके से यूज़ किया जाए। तो इन विवादों को सुलझाने के लिए भी शेख मुजीबुर रहमान भारत में आए थे और 1975 में उन्होंने बातचीत की थी भारत सरकार से, ठीक है। तो अब तक है अच्छे रिलेशन। अब क्या होगा, शेख मुजीबुर रहमान की हत्या और उसके साथ ही हमारे बुरे रिलेशन शुरू हो जाएंगे। अब है अगली हेडिंग, संबंधों में परिवर्तन। 15 अगस्त 1975 को देख लो, आज़ादी का दिन था भारत की, उसी दिन क्या हुआ है, शेख मुजीबुर रहमान की हत्या कर दी। 15 अगस्त 1975 को बांग्लादेश के संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान की परिवार सहित हत्या कर दी गई। शेख की हत्या के बाद भारत बांग्लादेश के संबंधों में तेजी से परिवर्तन आया। जैसे ही शेख मुजीबुर रहमान की हत्या हुई, जो पश्चिमी पाकिस्तान है यानी कि जो आज का पाकिस्तान है, उसका इंटरफेयर बांग्लादेश में शुरू हो गया। और क्या होगा फिर हमारे रिलेशन ख़राब ही होने, आप सभी को पता है उस पाकिस्तान से हमारे रिलेशन है ही ख़राब, तो यहाँ पे भी क्या होने शुरू हो गए, हमारे रिलेशन ख़राब होने शुरू हो गए। नवंबर 1975 में जनरल ज़ियाउर रहमान राष्ट्रपति बने। अब जो सेना का जनरल था बांग्लादेश का ज़ियाउर रहमान, वो क्या बन गया, राष्ट्रपति। और तब से भारत में क्या हो रहा है, भारत विरोधी प्रचार हो रहा है, ठीक है। तो ये थे हमारे बुरे रिलेशन बांग्लादेश के साथ। कब से शुरू हुए हैं, 1975 से। जब से शेख मुजीबुर रहमान की डेथ हुई है उसके बाद से हमारे खराब रिलेशन शुरू हो गए बांग्लादेश के साथ। अब है अगला पॉइंट, जनता सरकार और भारत बांग्लादेश संबंध। 1977 में इंदिरा गांधी की सरकार गई और भारत में आई थी जनता पार्टी की सरकार, ठीक है। और अब क्या हुआ, जनता पार्टी की सरकार आई और उसके बाद थोड़े रिलेशन सुधरे हमारे भारत बांग्लादेश के साथ। तो मार्च 1977 में भारत में जनता पार्टी की सरकार बनी और दोनों देशों के संबंधों में सुधार की किरण दिखाई दी, ठीक है। दोनों देशों को लगा कि अब हमारे रिलेशन अच्छे होंगे। अक्टूबर 1977 में फरक्का समझौता हुआ। फरक्का समझौता, आप ये डेट याद कर लो, अक्टूबर 1977 की बात है। फरक्का एक जगह का नाम है, यहाँ पे बांध बनाया गया है। वही गंगा नदी को लेकर जो दिक्कत थी और भी जो नदियाँ थी छोटी मोटी, उनकी जो दिक्कत थी उसको सुलझाया गया और फरक्का बांध समझौता हुआ, ठीक है। कब हुआ है, 1977 में। तो 1977 में फरक्का समझौता हुआ।
जुलाई उन्नीस सौ तिरासी में भारत तथा बांग्लादेश में तिस्ता नदी में जल वितरण को लेकर एक तदार समझौता हुआ। तो गंगा के अलावा एक और कौन सी नदी आ गई अब? तिस्ता नदी। तो तिस्ता नदी के पानी को लेकर भी क्या हुआ? समझौता हुआ। अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी में बांग्लादेश के मुख्य मार्शल लॉ प्रशासक जनरल इरशाद की दो दिवसीय भारतीय यात्रा से दोनों देशों के बीच आपसी सहयोग के एक नए अध्याय का सूत्रपात हुआ। तो उन्नीस सौ तिरासी में जो वहाँ का जनरल था इरशाद, वो भारत में आया था और कुछ रिलेशन हमारे सुधरे। ठीक, नवंबर उन्नीस सौ पचासी में भारत तथा बांग्लादेश ने फरक्का के पानी के बंटवारे के संबंध में अगले तीन वर्ष के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। ठीक है, यह उन्नीस सौ बयासी के समझौते पर आधारित था, यानी कि जो पहले समझौता हुआ था उसी पर ये आगे चलकर एक और समझौता किया गया फरक्का के पानी को लेकर। ठीक है, फरक्का जो बांध है उसका कितना पानी भारत को मिलेगा, कितना बांग्लादेश को मिलेगा, इस बात पर एक समझौता हुआ। अब प्रॉब्लम थी एक और, वो है जब उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई हुई थी तो भारत में बहुत सारे बांग्लादेशी शरणार्थी रहते हैं, आज भी रहते हैं। तो अगली हेडिंग वही है, चकमा शरणार्थियों की समस्या। बांग्लादेश से अप्रैल 1990 में लगभग साठ हज़ार चकमा शरणार्थी भारत आ चुके हैं, यानी 1990 तक लगभग साठ हज़ार लोग भारत में रह रहे हैं, इलीगली रह रहे हैं, वो शरणार्थी के रूप में रह रहे हैं। चकमा शरणार्थियों की वापसी के लिए कई बार बातचीत हुई, परंतु अभी तक कोई समझौता नहीं हुआ है। इसका कारण यह है कि बांग्लादेश की सरकार चकमा शरणार्थियों की सुरक्षा की विश्वसनीयता की गारंटी नहीं देती, यानी कि उनकी कोई गारंटी वो सरकार नहीं लेती। वो बांग्लादेश से ही आए हुए लोग हैं, पर बांग्लादेश की गवर्नमेंट भी उनको वापस बुलाना नहीं चाहती, ठीक है, ना ही उस चीज़ को वो हैंडल कर पा रहे हैं। तो भारत को और बांग्लादेश को इस मैटर से आज भी जो है वो दिक्कतें हैं। भारत जो है वो नहीं चाहता कि उसके यहाँ पे चकमा शरणार्थी रहें, ठीक है, पर मजबूरी में हमें उन्हें रखना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम हमारी बांग्लादेश के साथ है। अब है अगली हेडिंग, तीन बीघे गलियारे का हस्तांतरण, ठीक है। अब देखो आप, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप हेडिंग याद रख लो इनके बस। चकमा शरणार्थियों की समस्या एक्सप्लेन तो आप अपने आप कर दोगे, तो ये सारी हेडिंग याद कर लेना, ठीक है। हेडिंग तो बिल्कुल टिप्स पे याद होनी चाहिए आपको, हेडिंग और जो इसमें हेडिंग के साथ में डेट लिखी हुई है, जैसे ये लिखी हुई है तीन बीघा गलियारे का हस्तांतरण, तो छब्बीस मई उन्नीस सौ बानवे, ठीक है। अगर आपसे बांग्लादेश के रिलेशन पूछते हैं तो ये हेडिंग लिख के आप सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। तो तीन बीघे गलियारे का क्या मतलब है, देखो अब छब्बीस मई उन्नीस सौ बानवे को बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बेगम खालिदा जिया भारत आई। तो खालिदा जिया कब भारत में आई है? खालिदा जिया उन्नीस सौ बानवे में। दोनों देशों में तीन बीघे पर एक समझौता हुआ, जिसके अंतर्गत छब्बीस जून उन्नीस सौ बानवे को भारत ने तीन बीघा गलियारा बांग्लादेश को पट्टे पर सौंप दिया, परंतु गलियारे का प्रशासनिक अधिसत्ता भारत में ही रहेगी।
गलियारे का मतलब ये एक एरिया लगता है भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर पे, ठीक है। उसको लेकर विवाद रहता था कि ये भारत का हिस्सा है या बांग्लादेश का हिस्सा है। तो तीन बीघा गलियारे का एक समझौता हुआ, उन्नीस सौ बानवे में हुआ यह समझौता, और भारत ने वो हिस्सा बांग्लादेश को दे दिया, रखने के लिए नहीं दिया, उसे पट्टे पर दे दिया, यानी भाड़े पर दे दिया, एक तरीके से किराए पे दे दिया, ठीक है। पर उसकी जो मेन उसका एडमिनिस्ट्रेशन है, उसका प्रशासन है, वो भारत सरकार ही संभालेगी, ठीक है। तो ये समझौता हुआ है तीन बीघा गलियारे का समझौता। अगर आपसे पूछते हैं भारत बांग्लादेश संबंध बताओ, तो ये हेडिंग बना लेना आप, पहली मुजीबुर रहमान से रिलेशन, फिर आप बताना उनकी हत्या हो गई, फिर रिलेशन ख़राब होने शुरू हुए, फिर आप बताओगे जनता पार्टी आई, फिर कुछ रिलेशन सुधरे, फिर आप हेडिंग बनाओगे चकमा शरणार्थियों की समस्या, ठीक है, इससे दोनों देशों के रिलेशन ख़राब हुए। फिर आप बताओगे तीन बीघे की गलियारे की समस्या, उसको क्या किया गया, उस पर समझौता कर लिया गया, उससे रिलेशन ठीक हुए। अगला है गंगा जल पर भारत और बांग्लादेश के बीच समझौता, यानी कि वही गंगा के पानी को लेकर, ठीक है, इसमें भी समझौता हुआ पर भारत और बांग्लादेश में। तो 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को भारत और बांग्लादेश में फरक्का गंगा जल बंटवारे पर एक ऐतिहासिक समझौता हुआ, जिससे पिछले दो दशकों से चले आ रहे विवाद का अंत हो गया। जो दिक्कत चल रही थी बांग्लादेश के साथ गंगा के पानी को लेकर, फरक्का बांध को लेकर, वो सारी चीज़ें खत्म हो गई उन्नीस सौ छियानवे में। इस समझौते से गंगा में पानी की कमी के मौसम में भी दोनों को बराबर मात्रा में पानी देने की व्यवस्था की गई। यह समझौता 30 साल के लिए किया गया है, यानी अगले 30 साल तक ये वैलिड है। तो ये अच्छी बातें हैं सारी की सारी। तीन बीघा गलियारे पर भी समझौता हो गया, और बांग्ला, भारत बांग्लादेश का जो पानी को लेकर विवाद था, फरक्का बांध को लेकर कह लो या गंगा नदी को लेकर कह लो, उस पर भी समझौता हो गया उन्नीस सौ छियानवे में। अब बस शरणार्थियों वाली समस्या अटकी हुई है, बाकी भारत के बांग्लादेश के साथ रिलेशन ठीक है, कोई ख़राब रिलेशन हमारे नहीं है उनके साथ, ठीक है। तो ये थे भारत और बांग्लादेश के रिलेशन, आप इनको अच्छे से याद कर लो, इन हेडिंग्स को लिख लो। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो वीडियोस को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, और अपने सभी दोस्तों तक इन वीडियोस को शेयर करो।